कोरोना पूरे विश्व में कहर बन कर उभरा है एक तरफ कोरोना वायरिस बड़े देशों को बौना साबत कर रहा है तो इसी भी छोटे देश काफी हद तक कोरोना पर जीत हासल करते नजर आ रहे है लेकिन इसके साथ ही साथ गरीब और कम आर्थिक संपन देश काफी मुश्किल में है जिनके पास इस खतरनाक वायरिस से लड़ने के लिए ना ही पैसा है और ना ही साजो सामान ठीक इसी तरह पाकस्तान देश है जिसके पास ना ही पैसा है ना ही सामान और ना ही ताकत जो इस खतरनाक होते कोरोना वाइरस से लड़ सके इसलिए अब पाकिस्तान में कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए पैसों की सक्त जरूरत है इसके साथ ही साथ अंतराष्ट्रे मुद्राकोश नगदी संकट से जूज रहे पाकिस्तान को 6 अरब डॉलर की मदद दी लेकिन दूसरी मदद देने से इंकार करते हुए कहा है कि पाकिस्तान मुद्राकोश के माबदंडों को लागू करने में देरी कर रहा है यहाँ पर एक बात आपको बताते चले कि पिछले साल आईमेफ ने पाकिस्तान के लिए 3 साल के अंदर 6 अरब रुपए देने का समझोता किया था लेकिन दूसरी किष्ट को देने से इंकार कर दिया है आईमेफ ने दूसरी राहत को देने से पहले समीक्षा की थी और उसके बाद पाकिस्तान को पैसे देने से इंकार कर दिया अभी यही चल रहा है कि इसके साथ ही FATF की बैठक होने वाली है जुसमें पाकिस्तान के मामलों की समीक्षा की जाएगी जुसमें देखा जाएगा कि क्या आतंकियों को फंडिंग करने और रोक लगाने संबंधी कानून में पाकिस्तान कितना सफल हुआ और यह बैठक जून में 20-26 तक FATF की होने वाली इस बैठक में सभी लोगों की नजर पाकिस्तान पर होगी और इस बैठक में ये समीक्षा होगी कि पाकिस्तान को ग्रे में रखा जाए या नहीं FATF ने पाकिस्तान को चार महीने की महलत देते हुए कहा था कि अगर पाक जून 2020 तक आतंकी गत्विधियों को कम नहीं करता है तो उसे ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा पैसे नहीं दे रहा अब इमरान खान के पास चौथा एक ही रास्ता है देखना होगा कि वो रास्ता अपनाता है या अपने पद को छोड़ देता है ये तो आने वाले समय में पता चलेगा